इस वीडियो में हम देखेंगे कि कल के ट्रेडिंग सेशन में मार्केट कैसा रियक्ट कर सकता है बहुत जबर्जस्ट डेटा है और हमारे पास कुछ रिजल्ट्स है उसके बेसेस पे खासकर बैंक निफ्टी पे नजर रहेगी कि क्या इंपक्ट रहने वाला है प्लस एक इंडस्ट्री के उपर मैं फोकस करने वाला हूँ और उससे रिलेटेड हम दो स्टॉक को डिसकस करेंगे जो पिक होगी अगले दो तीन महीने के लिए दिवाली तक के लिए हम उसको देखेंगे क्योंकि वहाँ पे एक सेंटिमेंटल बाइंग आती है और उसके बेस इस्टिट्यूशन्स ने अच्छी खासी बाइंग किया है FI की बात करें तो यहाँ पे पच्छी सो करोड से ज्यादा की बाइंग देखने को मिल रही है कैस में वही डियाइज ने भी 274 करोड के आसपास की एक अच्छी बाइंग है और साथ में अगर FI को अगर आप देखने को मिल रही है तो यहाँ पे sentiment point of view से अगर आप देखोगे तो अभी दोनों प्लेयर्स market को लेकर काफी confident दिख रहे हैं काफी bullish दिख रहे है वही मैं बात करूं global data के बारे में तो यहाँ पे global market में अगर आप देखोगे so Dow Jones और Nasdaq को तो Dow Jones में एक जबरजस्त recovery आई है जो की 1.64% के आसपास वही SMP 500 भी अच्छा खासा चला है Nasdaq भी चला है so no doubt global support भी है institutions की buying भी है तो definitely एक अच्छी सुरुवात की हम उमीद कर सकते हैं last time जैसे आपने देखा कि सभी segment में एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिली थी metal फिर से एक अच्छा खासा momentum दिखा सकता है because metal अपना जो support area है वहां से bounce ले रहा है IT से बहुत ज़्यादा उमीदे हैं IT बहुत अच्छा खासा कर सुका है और आगे आने वाले time में IT और भी अच्छा खासा perform कर सकता है last video में भी हमने इसके बारे में detail में discuss किया था बाकी pharma सही है, auto भी सही है और main जो नजर रहेगी अभी के trading session में अगर आप देखोगे तो वो रहेगी bank nifty पे अब bank nifty पे क्यों, क्योंकि अगर आप यहां पे देखोगे bank nifty पे तो bank nifty में आये है PNB के quarter one के results, तो अगर आप देखोगे PNB के result काफी important role play करने वाले है क्योंकि कहीं न कहीं यह जो बाकी के PASUS bank है, उसको drag करने कोशिस कर सकते है तो PNB के results overall अगर बात की जाए, तो काफी अच्छे हैं यहां पे तो देखते हैं कि market इसको कैसे react करता है, क्योंकि अगर PNB अच्छा कासा momentum देगा तो साथ में SBI भी support करेगा, और बात करें दूसरे बड़े result की, तो यहां पे ICIC bank का result आया है तो definitely यह result भी काफी अच्छे ही कहे जाएंगे, बाकी देखते हैं, बाजार को कैसे लगता है तो अगर आप देखो कि, suppose करो कि PNB और ICIC bank, हलाकि इंडंसन बैंक के भी results आया है, बहुत जादा कुछ खास नहीं है लेकिन इससे बहुत जादा कुछ उमीद भी नहीं थी, तो अगर यह दोनों bank एक अच्छा खासा gap up open करते है and then यहां पे institutions का support है, plus global support है, तो definitely यहां पे जो nifty bank है, उसमें एक upside में momentum देखने को मिलेगा अब बात कर रहें, यहां पे कुछ commodity का, तो अगर आप यह दिखोगे, तो यह gold का chart है daily time frame में last trading session में लगबग इसी trend line से support लेता हुआ दिख रहा है, अब मैं बात कर रहा था जिस industry के बारे में, वो है gold industry आपको पता है कि इस budget में जो यहां इंडिया में आपको पता है कि हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े consumer है, तो जिस हिसाब से demand रहती है, तो definitely दीवाली हो गड़ा है, टाइम में और ज्यादा बढ़ सकता है, अगर gold के जो prices हैं थोड़े नीचे और जाते हैं, अब इस यह यहां पे अगर आप देखोगे prices down हो रहे हैं, तो demand में भी थोड़ी सी और बढ़ सकती है, तो उसके लिए हम चार्ट देखेंगे और कुछ अच्छे quality stocks हैं, उसको भी हम देखने कोसिस करेंगे, फिलाल अगर मैं बात करूँ यहां पे nifty bank का तो एक बार आगर आप होगे तो लाज टेडिंग सेसन में हमने सेर किया था कि एक छोटा सा हडल है, इसको अगर क्रॉस करता तो टेफिनेटली एक तगड़ा bounce back देखने को मिल जाएगा, और वहां से लगबग 300 point का एक अच्छा खासा bounce back रहा, तो daily time frame में है यह nifty bank, तो अगर आप देखोगे तो यह बिल्कुल ही make and break label पर है, इस neckline के, तो कल के trading session में काफी important रहेगा 52,000 का जो यह label है, अगर इसके उपर निकाल के 15-20 मिनट टिकता है, तो definitely फिर यह उपर जाने ही कोशिस करेगा, इसके बाद का जो huddle रहेगा, वो 52,600, 700 के आसपास and then इसके बाद फिर अपना जो life हाई ही है, उदर गई जाने ही कोशिस करेगा, तो कल का जो main focus रहना चीए आपको, वो रहना चीए nifty bank पर, क्योंकि nifty 50 already अच्छा खासा perform कर चुका है, तो यह सारे जो institutions हैं, इनकी buying है, प्लस साथ में यह index है, इसमें अगर जबर जास्त मोमेंटम जैसे auto है, वो भी अच्छा दि अब बात करें, gold industry से related, तो जैसा मैंने आपको पताया कि यह जो custom duty reduce हुई है, उसके basis पर demand में एक अच्छा खासा हम आने वाले दिनों में momentum देख सकते हैं, और इसके लिए दो जो market leader stock है, उसको हम देखेंगे, जिसके उपर आपका खासा नजर रह सकता है, अगर आप एक complete market को सीखना चाहते हो, तो Google पर जाके, अब the swing guru academy सर्च करोगे, तो हमारी website है, the swing guru.com, उस पर जाके explore courses पर क्लिक कर रहा है, तो आपको मिलेगा एक one of the highest rated course, जो की completely हिंदी में है, जिसमें आप सीख सकते हो, zero to advanced level stock market के बारे में, बिल्कुल ही basic से हमने start किया है, मतलब अगर आ high level तक हम ले कर गया है, जिसमें business, balance sheet analysis, कैसे stocks को find out किया जाता है, अच्छे stocks को कैसे देखते हो, multi baggers कैसे find out किया जाता है, सारी terminologies है, balance sheet, कैसे results को analyze किया जाता है, वो सब कुछ सीखोगे, और इसके लिए कोई भी accountancy की knowledge की बिल्कुल भी जरूवत निया, इसके बाद सबसे important section जिसकी वज़ा से हमारा course सबसे ज़्यादा popular हुआ है, वो है technical analysis, इसको हमने बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे easiest way में समझाया है, तो आप यहाँ पे in detail सीखोगे कि कैसे price behavior क्या है, और वो भी उनके advanced version के, ऐसे नहीं, जो market में easily आपको YouTube अगरा पर available है, तो वो सारी चीजे, औ और आपको study material हो गयरा मिलता है, तो आप यहाँ पे check कर सकते हो, बहुत सारे rating and reviews है, जिन लोगों ने इस course को join किया है, क्या कहते हैं इस course के बारे में, तो अगर आप भी सीखना समझना चाहते हो, अगर आपको भी लगता है, कि नहीं, stock market अगर करना है, अगर stock market में रहना है, तो definitely यहाँ पे price behavior जो की सबसे important है, उसको सीखना काफी जरूरी है, तो यह course आपके लिए है, तो इस course का usually अगर price देखोगे, तो यह मतलब अगर market comparison में देखा जाता है, तो यह भी एक बहुत ही lowest value पे हम sell करते हैं, लेकिन इसके उपर भी इस बार बहुत ही जबर्जस्ट ड था वो आपको सिर्फ मिलेगा 5849 का, तो आप समझ सकते हो इस value में जो चीज आपको मिल रही है, करना क्या है, आपको use करना है coupon code सावन, और यह coupon code use करना बहुत ही असान है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर login पे click करना है, और login पे click करने के बाद आप click कर सकते हो, continue with the Google या फिर आप manually अपने जो details हैं उसको यहाँ पे fill कर सकते हो, प्लस आपको यहाँ पे आपको select करना है आपका state कौन सा है, और यहाँ पे जैसे ही आप coupon code apply करते हो, तो आपका जो price है, वो इस price पे आजाएगा 5849 के आसपास यह आपको आजाएगा, और इसके बाद आप any mode of payments से यहाँ पे आप इसको आगे carry forward कर सकते हो, तो यह है offer और यह offer आज साम 7 बजे तक valid रहेगा, यह coupon अभी active हो चुका है, तो साम 7 बजे से पहले आपको यह join करना है, अगर आप market को सीखना समझना चाहते हो, चलिए, वापस आते हैं topic पे और बात करते हैं, कौन से हैं वो दो ज market leader stock है, न सिर्फ अगर मैं बात करूँ, ज्वैलिरी सेग्मेंट में तनिस्क इनका एक brand है, बहुत ही जबरजस्ट चलता है, तो लगभग 90% का market share अगर आप देखोगे न, organized market में, तो यह सिर्फ और सिर्फ टाइटन के पास हो, और साथ में बहुत सारे काम हैं, इनके पास जैसे IVR की हो गया, या फिर watches का हो गया, उसमें भी market leader है, तो बहुत ही जबरजस्ट company पीछे भी हमने इसको पकड़ा था, तो यहां पर अगर मैं बात करूँ, इसके labels की, तो आप देखोगे कि last week एक अच्छा खासा reaction देने के बाद, लगभग 3550 का जो यह label है, वहीं गहीं पर confirmation का, क्योंकि एक breakout label है, make and break label है, इसके उपर sustain करता है, break करता है, weekly basis पर closing देता है, देन वापस आप जाके एक अच्छे demand area पर वापस re-entry यहां plan कर सकते हो, दूसरा जो इसका stock है, वो भी काफी अच्छा खासा, आपने भी नाम सुना होगा, वो है कल्यान ज्वेलर, तो कल या momentum, jewelry stock काफी boom किये थे, लेकिन last week थोड़ा सा profit booking भी आ है, तो इसका जो neckline area है, अगर ये इस demand area पर मिलता है, तो काफी attractive हो जाएगा, जो की लगभग 455 से लेके downside में 421 रुपे का ये एक दमदार label है, and then इसके बाद अगर यहां से अगर मैं बात करूँ इसके target का, तो target भ करिए और ध्यान लखिये कि telegram हमेशा वीडियो के link के through ही join करना है, और ये coupon active हो चुका है, जैसा कि मैंने आपको पता है, और valid रहेगा आज साम 7 बज़ सक, so thank you so much for watching this video, मिलते हैं बहुत जल्द आप से next video में,